हेलो एवरीवन, तो कैसे हो आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ रहे होंगे, पढ़ना भी चाहिए अच्छे से। तो हम लोग permutation combination का जो सीरीज था उसका फर्स्ट वाला पार्ट जो था factorial वो देख चुके हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, नहीं देखा है तो देख लेना। आज जो हम पढ़ने वाले हैं उसमें है सम और Product rule. सम और Product rule है क्या? तो देखो, सम हम तब यूज करते हैं जब कहीं भी और लगता है, हिंदी वाला अथवा, और Product rule हम तब यूज करेंगे जब कहीं भी हमें एंड यूज करना होता है। एंड, एंड मतलब दोनों चीज ही चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, प्रोडक्ट यूज करते हैं, और दोनों में से किसी एक से भी काम चल जाए तो हम लोग और यूज करते हैं। जैसे कि समझो आपके पास यहाँ पर फाइव सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है ना, मान लो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, maths, बायो और कंप्यूटर साइंस है, और इसमें से कोई एक सब्जेक्ट लेना है, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, बांग्ला में से कोई एक सब्जेक्ट लेना है, तो इसमें से आप पांच में से कोई भी एक सब्जेक्ट पांच तरीके से ले सकते हो, तो आपका आ गया फाइव। एंड आपको यहां से भी बोला गया कि यहां से भी आपको लेना है एक सब्जेक्ट, तो फाइव एंड फोर टोटल ट्वेंटी तरीका हो जाएगा आपका, जिस तरह से आप लोग एक सब्जेक्ट यहां से चूज करना है और एक सब्जेक्ट यहां से चूज करना है। लेकिन अगर समझो ऑनर्स लेना है आपको, कोई एक सब्जेक्ट पे आपको आगे काम करना है और ये टोटल यहां से भी ले सकते हो, यहां से भी ले सकते हो, तो अब आपको कोई एक सब्जेक्ट लेना है तो इधर दिस और दिस आ जाएगा। तो अगर और वाला बात हो जाता है तब हो जाता है वो फाइव प्लस फोर नाइन तरीका आपके पास हो जाएगा। तो जब भी और लगे तो आपको क्या करना है, ऐड करना है, और जब भी आपका प्रोडक्ट हो, जब भी आपका एंड हो तो आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे। तो चलो इस पे थोड़ा क्वेश्चंस देख लेते हैं। A room has six doors. In how many ways a man can enter the room through one door and come out through a different door? तो अभी देखो ये रूम है, समझ लो, यहाँ आने के लिए सिक्स डोर्स हैं, one two three four five and six doors है, one two three four five and six. तो आप किसी भी एक डोर से इंटर कर सकते हो। तो कितने तरीके से आप इंटर कर सकते हो, सिक्स मेथड से। एंड, एंड आपको बाहर जाना है तो एंड मतलब मल्टीप्लाई, और बाहर जाने के लिए अब आपके पास कोई पांच ही ऑप्शन है, क्योंकि जिससे आप आए थे उससे नहीं जाना है, डिफरेंट डोर से जाना है। तो सिक्स इंटू फाइव ये हो गया थर्टी। ठीक है, सिंपल सा चीज है। एंड रूल और रूल पता है, Product rule Sum rule पता है, तो आराम से होने वाला है। Find how many words with और without meaning of three distinct letters. Three distinct letters है, इसका मतलब क्या है आपका, वो ए ए ए यूज नहीं होने वाला है। मतलब क्या है, थ्री डिफरेंट है, ये नहीं यूज होगा। आपको मीनिंग, अ, उसका हो नहीं भी मीनिंग हो, लेकिन वो वर्ड है थ्री डिस्टिंक्ट लेटर्स को लेकर। तो आप ना पूरा permutation combination में ये वाला पार्ट बहुत अच्छे से समझो और अच्छे से यूज करना है। क्या होता है कि डिफरेंट लेटर्स यूज करना है या नंबर्स यूज करना है तो आपको थ्री डिस्टिंक्ट लेटर्स लेना है, तो आप पहले तीन ब्लैंक स्पेस बना लो और अब आप समझो उसको कितने तरह से फील कर सकते हो, बस ये समझो। तो पहला वाला के लिए आपके पास ऑप्शन है 26, क्योंकि इंग्लिश अल्फाबेट में 26 लेटर्स होते हैं। इसके बाद वाला आपके पास अब डिस्टिंक्ट लेना है, तो जो भी एक लिया होगा वो अब नहीं ले सकते हो, तो अब आपके पास 25 ऑप्शन है, इसके बाद 24 ऑप्शन है, इसका प्रोडक्ट ही हो गया आपका आंसर। समझ में आया बात? आगे बढ़। Find the total number of ways of answering five objective type questions having four choices. तो पांच ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है, पांच क्वेश्चन है, समझो one two three four and five, और इसका option A B C D, सभी में option A B C D है, सभी में option A B C D, A B C D option है। हाँ, अब आपको पहला वाला क्वेश्चन का आंसर देना है, तो आपके पास कितना ऑप्शन है? चार ऑप्शन है। एंड दूसरा वाला का भी आंसर देना है तो चार ही ऑप्शन है। तीसरे वाले के लिए भी चार है, इसके लिए भी चार है, इसके लिए भी चार है, सभी के लिए आपके पास, मतलब सभी आंसर देने के लिए आपके पास क्या है? चार चार ऑप्शन है। ऐसा थोड़ी है पहले वाले का ऑप्शन ए करेक्ट है तो दूसरे वाले का ए करेक्ट नहीं हो सकता। तो पहला वाला के लिए भी चार है, दूसरे के लिए भी चार, तीसरे के लिए भी चार, चौथे के लिए भी चार और पांचवे के लिए भी चार, यानी टोटल आपके पास जो ऑप्शन है वो मतलब कितना तरीका है आंसर देने का, four to the power five. यहाँ एक बात है बाबू, आंसर आप दे रहे हो, क्योंकि अगर आंसर नहीं दोगे तो वो भी एक तरीका होता है, बट यहाँ पे आपको आंसर करने वाला बात किया जा रहा है। समझ में आ रहा है ना? क्योंकि ए बी सी डी और नहीं चूज करना भी एक तरीका होता है, बट वहां यहाँ पे बात है in how many ways you can answer, the number of ways of answering, मतलब आंसर कर रहे हो आप, छोड़ नहीं रहे हो। ठीक है, अभी आते हैं how many three digit numbers can be formed without using zero two three four five and six। तो ना आपको जीरो यूज करना है, ना टू यूज करना है, ना थ्री, ना फोर, ना फाइव, ना सिक्स। तो आपको यूज क्या करना है? आपको यूज करना है वन, आपको यूज करना है सेवन, आपको यूज करना है एट, आपको यूज करना है नाइन। अब आपके पास कितना थ्री डिजिट है, थ्री प्लेसेस है, आपको कुछ नहीं बोला गया है कि आप रिपीट कर सकते हो या नहीं, तो आप रिपीट कर सकते हो। How many three digit numbers can be formed without using this, इसके अलावा आपको कुछ नहीं बोला गया है। जब भी आपको नहीं बोला जाए कि repetition is not allowed, different digits या फिर no digit is repeated, no digit is used more than once, ये सब होता है तब हम लोग रिपीट नहीं करेंगे। बट यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पे ये फोर मेथड है अपने पास, वन ले सकते हैं, सेवन ले सकते हैं, एट ले सकते हैं, नाइन ले सकते हैं। जिसको भी स्पीड लग रहा हो स्पीड घटा के दे देना, ठीक है, क्योंकि इस सीरीज में हम लोग स्पीड में ही चलेंगे।
तो four into four into four, तो यहाँ पे हो गया ये सिक्सटी फोर, ठीक है ना। यहाँ पे हो गया सिक्सटी फोर, क्योंकि four into four into four ये तीन तरीका हो जाएगा, तीन प्लेस है, वैकेंट प्लेस स्पेसेस है अपने पास। पहले तो हम वन ले सकते हैं, सेवन ले सकते हैं, एट ले सकते हैं, नाइन ले सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा सिक्सटी फोर। ये एकदम बेसिक बेसिक चीज है, ठीक है। अभी आ जाओ, how many numbers are there between hundred and thousand, मतलब सीधा सा बात ये बोल रहा है थ्री डिजिट नंबर है, हंड्रेड नहीं है इसमें, हंड्रेड और थाउजेंड के बीच में आ रहा है number, in which the there the digits are distinct. देखो डिस्टिंक्ट वाला बात आ गया, तो डिस्टिंक्ट वाला बात जब आ गया है तो हम लोग के पास है बाबू थ्री डिजिट नंबर। कितना डिजिट नंबर है? थ्री डिजिट नंबर है। अभी इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से देखना, इस टाइप का और भी क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वाले पार्ट में देखेंगे। तो पहला यहाँ पे हंड्रेड है और यहाँ पे क्या है, थाउजेंड है। तो इसके बीच में नंबर्स आना है तो ट्रिपल नाइन तक जा सकते हैं हम लोग हंड्रेड एंड वन से शुरू करने के बाद। तो पहला वाला में मेरे पास क्या जीरो से लेके पूरा टेन नाइन तक टेन डिजिट्स है, बट हम फर्स्ट प्लेस में जीरो तो नहीं ले सकते। तो फर्स्ट प्लेस पे मेरे लिए नाइन ऑप्शन है, तो यहाँ हो गया नाइन। एंड सेकेंड प्लेस पे हमको क्या करना है, सेकेंड प्लेस पे हम यहाँ पर फिर से नाइन, क्योंकि अब जीरो अवेलेबल हो जाएगा, एट कोई नंबर नहीं यूज हुआ लेकिन अब जीरो अवेलेबल हो गया। और इसके बाद वाला पोर्शन में आ जाता है एट, तो अब यहां आ जाएगा nine nine eighty one into eight that is six forty eight. अब देखो बहुत लोगों को ये दिमाग में आएगा कि सर ये हंड्रेड जो है, हंड्रेड तो हमको नहीं लेना चाहिए, हंड्रेड नहीं लेना चाहिए, उसको एक्सक्लूड करना चाहिए और ये सिक्स फोर्टी एट की जगह पे सिक्स फोर्टी सेवन होना चाहिए आंसर। बट एक बात देखो, हमने रिपीटेशन यहाँ पे अलाउ रखा ही नहीं है, तो जब हमने रिपीटेशन अलाउ रखा ही नहीं है तो ये नंबर इसमें आ ही नहीं रहा। तो जब रिपीटेशन अलाउड ही नहीं है, ये नंबर आ ही नहीं रहा, तो इसको फिर रिमूव क्यों करना, ठीक है ना। तो ये था आज का पार्ट में Sum rule, product rule में इसके बाद कितना तरह से नंबर्स बनाया जा सकता है, permutation का डेफिनेशन क्या है, फिर permutation के क्वेश्चन, combination का क्या डेफिनेशन है उसके क्वेश्चन, ये पूरा सीरीज ऐसे ही चलता रहेगा। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर देना, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करो। मिलता है फिर नेक्स्ट पार्ट के साथ, आज के लिए इतना ही, थैंक यू.